और आप बाचीत कर लेते हैं गौरांगा। गौरांगा क्या सला देंगे आप इस नए आई पियो के बारे में और किस तरीके से आप सब्सक्राइब करने की या फिर नहीं सब्सक्राइब करने के आप इन्वेस्टर्स को सला दे रहे हैं। कर सको। 88% हेल्थ केर निट्रिशन से इनका कारोबार जुड़ा हुआ है और बायो प्रोसेसिंग में करीबन बारा परसेंट। छे मैनुफेक्ट्रिंग प्लांट है चार इंदोस्तान में दो यूएस में। आर और ये फैसिलेटी इनके पास चार है तीन भारत में एक यूए उसको लेकर के बहुत बड़ी अपॉश्णिटी हो सकती है और जैसे जैसे ज़रूरत होती है वैसे वैसे ये प्रोड़क्ट डेवलप कर सकते हैं ये बहुत बड़ी खुबी है इनके पास पास उच्चतम स्थरपर चल रही है और शायद आने वाले सेमे में जरूरत पढ़ प्रोड़क्ट रिकॉल को लेकर के हुई थी कुछ समय पहले अगर ऐसी परिस्तिती फिर से बड़े तोर पर खड़ी नहीं होती है तो मेरे खाल से वविश्य काफी उज्वल है कमपनी का जी चले तो सब्स्राइब कि रहा है गोरां की तरफ से भी साइपयों को लेकर आई ह कि जब भी मैं कोई शेर्स करें तो मतलब बढ़नी बाते हैं लेकि आपका इस प्रोग्राम भी है निवेश की आनी आपकी जवानी तो जब भी मैं का इसलिए नहीं बन पाती कि मैं दूसरे को तला देता हूं तो वो शेर्स बहुत बढ़ जाता है पाइस जेट टाटा मैटलिक्स मैंने इकको पंडरे देखा था वेदान सा मैंने 80 रुपे देखा था इंडाल को मैंने 75 रुपे देखा था और वो सब यहां तर डवल के लगवग हो गए तीन तीन गुने हो गए हैं यह कैसे हो सकता है कि मैं जो कोई की शेयल हो बिल्कुल इस तर पढ़ जाता है अब आप इस्टोर वन डेटेल को देखिए तो बिल्कुल इस तो नब्बे के आसपास नीचे तक आता है और 220 के आसपास उपर तक जा रहा है वरुण जी यह समस्या जो ही है यह काफी समय से इसी प्लेटफॉर्म पर सुनते आ रहे हैं कि जब भी कोई शेयल लिया जाता है उसके आद गिर जाता है और जिसकों निवेश नहीं करते हो बढ़ जाता है आशीश इसका जादा भीतर जवाब दे सकते हैं आशीश आप मुस्कुरा भी काफी रहे हैं कुछ कहना चाहेंगे इससे जड़ा वार स्टोर वन को लेकर आपकी रहे क्या है सबसे पहले अभी जो डिसकेशन हुआ उसके बारे में मैं कुछ कहना चाहूँगा बिसिकली क्या है निवेश जो है वो निवेश पूरा जानकरी ना लेते हुए निवेश करने की जो निवेश जो करते है उसकी वज़े से ऐसी चीज़े होती है मेरे ख्याल से स्टॉक मर्केट से अगर हमें पैसा का मना है तो हमारे पास चार चिज़े होना बहुत जरूरी होती है वो हमारे साथ नहीं होगी यह इसके उपर मेरा पुरा बरोसा है तो जितने सारे निवेशक आज अभी यह देख रहे हैं उनकों सब के मेरी यह सजेशन है कि पहले निवेश करने से पहले सही जानकरी लेना बहुत जरूरी है और जी बिजनेस अपने दर्शकों को यह सही जान करेक्षिण जो है इसके पास है यह जो फुर्ड डौट गरे करे करेक्षिण के पास वापस उसक्राइब बड़े बड़ोतरी आ सकती है तो फोल करने कि सल्हा होगी और स्टॉप लोज जो है थुड़ा डिप डॉन होगा और 181 का श्तॉप लोज लगा कि यह फ्तॉड करें राइट चलिए अगले दर्शक से बाचीत कर लेते हैं पूने से सपना जी ने हमें कॉल किया है नमस्कार सपना पूचे अपना सवाल जी मेरा दो शेर हैं एक है M&M फाइनेंशियल जो मैंने लिया है 200 चेर्ट अधर रेट ऑफ 257 and another one is Thomas Cook 200 at the rate of 220 चीक है और दोनों पर ही नजरिया क्या रखती है आप सपना जी at least six months six months का अपका नजरिया ठीक है गौरांग दो शेर इनके पास पहला शेर Thomas Cook का जहां पर 220 की इनकी खरीदारी है और 193 पर अभी चल रहा है कुछ नुकसान जरूर है यहां पर दूसरा शेर इनका M&M फाइनांस पर है और यहां पर 257 के आसपास खरीदारी की है 200 रुपे के आसपास की इनकी quantity भी है M&M फाइनांस पर दोनों पर ही क्या strategy आप recommend करेंगे इनको पहले तो इनको गुदारिश करूँगा कि यह जो समय सीवा है इनके पास इसको बढ़ा दे खास करके M&M फाइनांस में और वो इसलिए मैं बढ़ाने की कवायत कर रहा हूं साक्षी क्योंकि यह जो बालिस का मौश्रम है यह हाल फिलाल तो शुरू हुआ है इसका सकारात्मक रुजान आने के लिए नतीजे के उपर कम से कम 9 मैने या साल भर लग सकता है क्योंकि जो बड़े तोर पर कारोबार है M&M फाइनांस का वो मध्यम ग्रामिन और ग्रामिन शेत्र से जुड़ा हुआ है और फाइनांसिंग और रिफाइनांसिंग ओफ एग्री एंट ट्रैक्टर्स तो ये सब चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप अगर नजरिया बढ़ा देते हैं 9 मेने साल भर का करते हैं तो मेरे ख्याल से आपको यहां से काफी कुछ और भी जादा फाइदा हो सकता है तॉमस कुक पर दूविदा ये हैं कि जिस प्रकार से जिवे पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उसको ध्यान में रखते हुए इस शेत्र से जुड़ी हुए शेर में काफी कुछ वोलिटालिटी आने वाले समय में आ सकती है ये हम निर्णाइक तरीके से नहीं बता सकते कि आने वाले छे महिनों में तीन महिनों में साल मर में कहा पर किस प्रकार से क्या घटना हो सकती है और ओवरल परफॉर्मन्स भी आगर आप देखने जाए तो थोड़ा बहुत साइड़ वेस टो अंडर परफॉर्मन रहा है तो अगर ये यहां से निकलना चाहती है तो मैं को राय दूँगा यहां से निकल करके लंबी एवधी के नजरीय से नीजी बैंक आईसी एसे बैंक में निवेश करें जहां पर हमारी पॉसिटिव कवरेज है तो आप यहां से निकल के आईसी एसे बैंक में निवेश कर सकते हैं आपको राय दी गई है और थॉमस को रादर अभी आदा फीज़ी नीचे कामकाज भी कर रहा है, करीब 13-30 के स्थरों पर ट्रेड करता हुआ इस बीच कुछ शेर्स को देखें, जहाँ पे एक मूव है तो उसमें मीटकेप IT स्पेस में कुछ बाइंग आ रही है स्पेशली KPIT टेक करीब 2% उपर अभी अभी आया है, माइंट्री के अंदर कुछ बाइंग आई है, करीब सवाफीज़ी के आसपस की बड़त माइंट्री में है अभी लेकिन विपरो करीब 3% नीचे काम काज कर रहा है, कुछ सेलेक्टिव बाइंग आईटी के अंदर लॉटतो रिखाई पड़ी है